My friends, welcome to Vidyakulum Tutorials, मैं हुम इतलेश बर्मा और आज हम लोग देखेंगे क्लास 11 का मिथेमेटिक सारे सगरवाल के बुक से और चैप्टर का नाम है ट्रिगोनमेट्री एकसर साइज देख रहे हम लोग 15C और 15C का क्वेश्चेन नुमर 16 देखेंगे आज कहता है प्रूफ देट कोस X मैनस कोस Y का होल स्क्वार प्लस साइज एकस मैनस साइन वाई का होल स्क्वार इस एक्वल टो यह प्रूफ करना है तो आईए प्रूफ करते हम लोग देखें LHS, LHS क्या है? कॉस X मैनस कॉस Y का होल स्क्वार प्लस साइन एकस मैनस साइन वाई का होल स्क्वार इस एन अब यहाँ पर देखेंगे कि यह है C और यह है D कॉस C मैनस कॉस D का फर्मुला लगाएंगे और साइन C मैनस साइन D यह दो फर्मुला लगाएंगे फर्मूला हम लोग पढ़ चुके हैं cos c minus cos d का फर्मूला होता है minus 2 sin c plus d x plus y by 2 c plus d by 2 into sin x minus y by 2 यह फर्मूला हो गया cos c minus cos d का minus 2 sin c plus d by 2 into sin c minus d by 2 यह square के लिए लोग यहां square लिख देंगे चलिए ठीक है अब फिर यहां sin c minus sin d sin c minus sin d का फर्मूला होता है 2 cos c plus d by 2 into sin c minus d by 2 बस फर्मूला में set कर दिए अब यहां पर देखेंगे कि minus को दो बार लिखेंगे तो पलस हो जाएगा और 2 का square क्या हो जाएगा 4 और फिर क्या हो जाएगा sin square x plus y by 2 into sin square x minus y by 2 पलस दू दूनी 4 यहां हो जाएगा sin square x plus y by 2 कोमन निकल गया तो यहां बचा कितना sin square x plus y by 2 पलस cos square x plus y by 2 यह देखें कोमन निकाल लिए तो जब कोमन निकला थी इसमें यह बचा और इससे यह बचा अब इसको हम लोग क्या कर सकते हैं अब हम लोग एक फर्मूला पढ़े थे 9-10 क्लास में कि sin square theta plus cos square theta sin square theta plus cos square theta is equal to 1 पढ़े थे ना तो वही है sin square theta के जगा पर यह है cos square theta तो sin square theta plus cos square theta value 1 होता है तो इन दोनों के square का जो sum होगा वह क्या हो जाएगा 1 मतलब इतना बड़े इतना यह दोनों का value sin square theta plus cos square theta के चलते यह फर्मूला होता है तो उसी पर theta जगा पर यह है कुछ भी रहे कोई दिकत नहीं है तो हो जाएगा 4 into sin square x minus y by 2 into 1 इसतना का value हो गया 1 sin square theta plus cos square theta अब इसको 1 से multiply करेंगे तो वही आएगा क्या लिख दें फाइनली लिख देंगे 4 into sin square x minus y by 2 और यह हो गया क्या? RHS उमीद करते हैं आपको यह समझ में आ गया होगा और जदी आ गया होगा समझ तो प्लीज लाइक का जरूर कर दें और सब्सक्राइब कर लेते तो बहुत अच्छा होता तेंक यू